हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे ARREAR PAYMENT को लेकर जो है जवानों JCOs के लिए जो और pensioners के लिए जो लेटेस्ट अपडेट है उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, अभी सभी जवानों JCOs के लिए जो है जो ARREAR PAYMENT है उसको लेकर जो है बहुत सारे अपडेट्स आ रहे हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे अभी जो पेमेंट का जो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो ऑर्डर आया था और उसके बाद से उसमें बहुत सारे मेजर चेंजेस किए गए हैं और किस तरीके से जो है अब ARREAR का पेमेंट होगा उसके ऊपर MOD का जो है नया आदेश है। तो हम बात करते हैं दोस्तों MOD की तरफ से भी क्या लेटेस्ट अपडेट है और किस तरीके से अब ARREAR का पेमेंट होगा। दोस्तों, अगर चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, अब जो है आप देख सकते हैं पॉइंट बाय पॉइंट जो लोग भी 2014 में सेवानिवृत्त हुए हैं उनके परिवार और pension भोगियों को जो है ये जो one rank one pension का उसका लाभ दिया जाएगा। और इसमें आप देख सकते हैं कि इससे पहले जो है रक्षा मंत्रालय द्वारा जो है संशोधित आदेश जारी किया गया था और इसमें कहा गया था कि ARREAR का भुगतान जो है चार जो है समान अर्धवार्षिक किश्तों में किया जाएगा, जबकि पारिवारिक pension विशेष और आधारीकृत pension सहित सभी वीरता पुरस्कार विजेताओं को पूर्व में तय किए गए थे। और दोस्तों, जिस तरीके से जो ये सेंट्रल govermentemployees के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो ये आदेश आया था उसमें अगर चार छः महीने के इंस्टॉलमेंट्स में किया जाता तो इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता। इसी को देख के जो है अब जो है नया जो ऑलरेडी जो है जो वीरता पुरस्कार है उनको तो एक किश्त में दिया जा रहा था। अब सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर से इसका चेक किया है और इसमें आप देख सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश के बाद एक विज्ञप्ति जारी की गई है। इसमें आप देख सकते हैं जिसमें बैंक, लेखा कार्यालय, pension वितरण अधिकारी और अन्य संबंधित एजेंसी जो है उनको निर्देश देते हुए कहा गया है कि जो मार्च 2023 से पहले जो है जिन जिन का जो है pension बनता है, जिन जिन का ARREAR बनता है, सभी पात्र pension भोगियों को ARREAR का समय सीमा पर भुगतान सुनिश्चित किया जाए। बकाया भुगतान के लिए कार्रवाई तेज़ हो गई है और जो बकाया भुगतान है उसके लिए ऑलरेडी काम तेज़ हो रहा है। सबसे मेन चीज़ दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे 15 मार्च तक pensioners के खाते में राशि देखी जाएगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसमें अब इस विशेषकर जो जवान, JCOs और pensioners हैं सब, <clears throat> उनको जो एरियर जो है 15 मार्च तक, और इस टाइम पे जो है सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है इसमें कहा है कि 15 मार्च तक जो है ये मिल जाना चाहिए। तो दोस्तों बड़ी खबर है सभी pensioners के लिए, और इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर आदेश दिया है कि इस 15 मार्च तक जो है उनको मिल जाना चाहिए। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी pensioners के लिए one rank one pension की पेमेंट को लेकर। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.